हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ixamBee में। सो गाइस, जैसा कि आप सभी को पता है, लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन, इसमें जो ADO होता है, इसका जो मेंस एग्जामिनेशन है वो ट्वेंटी थर्ड ऑफ अप्रैल 2023 को प्रस्तावित है। तो यहाँ पे आज के हमारे इस वीडियो में हम लोग जानेंगे LIC ADO से रिलेटेड कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं और उनमें से जो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसको मैं आज आपके सामने यहाँ पे प्रस्तुत करूंगा। तो देखते हैं जो हमारा फेज टू होता है LIC ADO का, जिसे हम बोलते हैं मेंस एग्जामिनेशन, इसमें क्या-क्या होता है। ठीक है, आप यहाँ पे अगर नंबर ऑफ क्वेश्चन देखोगे तो 160 क्वेश्चंस आते हैं, साथ ही साथ में एक क्वेश्चन एक मार्क्स का है तो वो बन जाते हैं 160 नंबर, जो कि मैक्सिमम मार्क्स होते हैं। ओके, अब ये जो आपका एग्जाम है इसे आप, ये आपका क्या आएगा, बायलिंगुअल आएगा। ठीक है, ये आपका बायलिंगुअल एग्जाम आएगा इंग्लिश और हिंदी में, और यहाँ पे आपको दो घंटे का टाइम दिया जाएगा। देखिए 50 नंबर की यहाँ पे आपको रीजनिंग देखने को मिलती है, general knowledge, current affair, English language, okay, और ग्रामर, वोकैबुलरी, ये सब कितने की आएगी, ये आएगी आपकी 50 नंबर की। और यहाँ पे आप देखोगे अगला insurance and financial market awareness with special emphasis of knowledge of the life insurance and financial sector. देखिए आपको लाइफ इंश्योरेंस की जो जो भी यहाँ पर एक तरीके से यहाँ पे जो योजनाएं हैं, ओके, एक तरीके से यहाँ पे जो पॉलिसीज है उसके बारे में जानकारी आपने अच्छी रखनी है। फाइनेंशियल सेक्टर में अभी कौन-कौन सी योजनाएं आई हैं, अभी फाइनेंशियल सेक्टर में क्या-क्या चल रहा है, आरबीआई ने अभी कौन-कौन सी चीजों को नोटिस किया है, कौन-कौन सी चीजों के ऊपर अमेंडमेंट करा है, ये सब चीजें आपको पता होना चाहिए। और ये आएगा आपका 60 नंबर का। आप देख रहे हो ये हो गया आपका 100 और ये हो गया आपका यहाँ पे 60। ओके, तो 160 है। और ये वाला जो आपका पोर्शन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये सबसे ज्यादा मार्क्स का है। और यहाँ पे भी जो आपका रीजनिंग है और ये है, इस पे आप मार्क स्कोर कर सकते हो। ये कंपेरेटिवली थोड़ा वहां से हार्ड आएगा, तो आपने इसकी तैयारी अच्छे से करनी है। चलिए, तो आज का जो हमारा टॉपिक है that is Malhotra committee. अभी जो मल्होत्रा कमेटी है ना, सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या होती है, जो भारतीय सरकार है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, इन्होंने यहाँ पे एक मल्होत्रा कमेटी को सेटअप किया था 1993 में। ये डेट आप लोग याद रखना। अ, इसके चेयरमैन कौन थे? इसके चेयरमैन थे आर एन मल्होत्रा। अब ये जो कमेटी थी मल्होत्रा कमेटी, ये किस लिए सजे, ये किस लिए रिकमेंड करी थी या फिर ये किस लिए गवर्नमेंट ने इसको बनाया था, that is the reform for the insurance sector. यानी कि जो भारत का बीमा क्षेत्र है, ठीक है, भारत का जो बीमा क्षेत्र है उसमें आप देखोगे कि ये जो इंश्योरेंस सेक्टर है उसमें बहुत सारी एक तरीके से गलतियां थी, बहुत सारी चीजें ऐसी थी जो कि सही नहीं थी, ठीक है, बहुत सारी मिस्टेक्स निकल के आ रही थी। तो यहाँ पे उन चीजों को सजेस्ट करने के लिए, उन चीजों के सुधारने के लिए यहाँ पे आर एन मल्होत्रा के अंडर में एक कमेटी गवर्नमेंट बनाती है 1993 में।
अब थोड़ा बहुत आर एन मल्होत्रा के बारे में जान लेते हैं, जिनका जीवन 1926 से स्टार्ट होता है और 1997 में इनकी मृत्यु हो जाती है। बहुत बड़े व्यक्ति थे। भारत के जो आरबीआई होता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, उसके सत्रहवें गवर्नर रह चुके हैं, जो कि 1985 से 1990 के बीच में रहे थे। ये क्या थे पर्टिकुलरली, एक आईएएस थे, ओके, और ये फाइनेंस मिनिस्ट्री में सेक्रेटरी, सचिव के पद पर रह चुके थे। बहुत बड़ा पद होता है ये, आप एक समझ, एक तरीके से आप समझ सकते हैं, फाइनेंस मिनिस्टर के बाद यही एक इंपॉर्टेंट पद होता है वित्त मंत्रालय में। और ये भारत की तरफ से आईएमएफ में, ओके, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, इसमें भारत के क्या थे, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर थे, ठीक है। और ये पर्टिकुलरली आरबीआई के जो गवर्नर बनते हैं बाद में, ये पहले ये दो के बाद आरबीआई के गवर्नर बनते हैं। इन्हीं के ही टेन्योर में, इन्हीं के ही कार्यकाल में पाँच सौ रुपए का नोट जो था वो इंट्रोड्यूस किया गया था भारत में। 1990 में इनको पद्म भूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया था। और इनकी जो वाइफ है अन्ना राजम मल्होत्रा, ये भारत की पहली महिला आईएएस बनती है। तो ये भी आपका एक स्टैटिक का पॉइंट है यहाँ पे, ओके। तो ये याद रखना आप लोग, इनकी जो वाइफ है अन्ना राजम मल्होत्रा, ओके, ये भारत की पहली वुमेन आईएएस बनती हैं। चलिए अब हम देखते हैं ये जो मल्होत्रा कमेटी थी, इन्होंने क्या-क्या रिकमेंड किया भारतीय सरकार को। अब ये जो रिकमेंडेशन है ना, देखो एक साल बाद इन्होंने इसकी रिकमेंडेशन दे दी थी, एक ही साल में ये रिपोर्ट आ गई थी। तो ये आप लोग याद रखना कि जो ये मल्होत्रा कमेटी थी, कभी आपसे पूछेगा इन्होंने अपनी जो रिपोर्ट थी कब सबमिट की थी, that is in 1994। अब यहाँ पे इन्होंने बोला कि जो हमारा इंश्योरेंस कंपनीज है, ठीक है, इंश्योरेंस कंपनीज जो है भारत में, तभी सरकारी सारी कंपनियां सरकारी होती थी। तो यहाँ पे इन्होंने बोला कि प्राइवेट कंपनीज को भी आपने अलाउ करना है कि आप इंश्योरेंस सेक्टर में आई हैं। दूसरा इन्होंने बोला कि जो फॉरेन प्रमोटर्स हैं उनको भी आपने अलाउ करना है, फॉरेन यानी कि जो विदेशी प्रमोटर्स हैं, विदेशी कंपनियां हैं, उसको भी आपने यहाँ पे अलाउ करना है। अब ये जो कमेटी थी इन्होंने क्या बोला कि आप एक ऐसी रेगुलेटरी बॉडी, ठीक है, यानी कि जो उसे चेक करे इंश्योरेंस क्षेत्र को, रेगुलेटरी बॉडी बनानी है भारत में, ओके, इंडिपेंडेंट होगी, किसी के दबाव में काम नहीं करेगी, सेंट्रल गवर्नमेंट के दबाव पे काम नहीं करेगी, सिर्फ और सिर्फ इंश्योरेंस सेक्टर को देखेगी। एक रेगुलेटरी बॉडी होगा, जैसे बैंकिंग का आरबीआई है, ओके, पेंशन का पीएफआरडी है, रूरल फाइनेंसिंग का कौन है, रूरल फाइनेंसिंग का नाबार्ड है, एक तरीके से बोलते हैं, और जो आप स्टॉक मार्केट देखते हैं उसका सेबी है। तो ये सब चीजें हैं, ये आपने यहाँ पे ध्यान देना है। जो कमेटी है रिकमेंड करती है, इंडिपेंडेंट रेगुलेटरी बॉडी है, ओके। अब यहाँ पे इस जो ये कमेटी थी, ओके, इन्होंने रिकमेंड किया कि For reducing the investment limit of the LIC, इन्होंने बोला कि जो LIC कंपनी है उनका गवर्नमेंट सिक्योरिटी में इन्वेस्टमेंट जो है उसको यहाँ पे क्या कर दिया जाए 50%, क्योंकि वो अभी क्या है 75% है। ओके, इन्वेस्टमेंट बोला इन्होंने। अब यहाँ पे इन्होंने बोला है कि जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट कंपनीज हैं उनको भारत में कंपनी खोलना दिया जाए, फॉरेन कंपनीज को भारत में दिया जाए, लेकिन एक शर्त के साथ कि वो एक किसी इंडिजिनियस कंपनी यानी कि जो भारत की स्वदेशी कंपनी है उसके साथ कोलैब करेगी, कोलैबोरेशन करेगी। और एक और इंपॉर्टेंट चीज, जो हमारे सभी के सभी मॉक टेस्ट हैं आप उसे अर्न कर सकते हो, फ्री में अर्न भी कर सकते हो। ओके, तो यहाँ पे आपने क्या करना है, वेबसाइट पे जाना है, वहाँ पे आपने मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करने, उससे आपको बी रुपी मिलेंगे। ओके, बी रुपी मिलेंगे, वो ही बी रुपी से आप क्या कर सकते हो, मॉक टेस्ट अटेम्प्ट कर सकते हो। Okay, there should be a specific proportion of business that every company must have in rural areas. यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि जो भी कंपनी यहाँ पे सेटअप होगी उसका कुछ ना कुछ पार्ट को यहाँ पे रूरल एरियाज में आपको क्या करना होगा, उसे एस्टेब्लिश करना होगा, टेन परसेंट ट्वेंटी परसेंट जितना भी आप चाहें। और यहाँ पे इन्होंने बोला कि जो LIC है, लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन है, सबसे बड़ी कंपनी है लाइफ इंश्योरेंस के क्षेत्र में भारत में, इसको आपने एज अ कंपनी कन्वर्ट करना पड़ेगा जो कि कंपनीज एक्ट के तहत रजिस्टर होगी, और यहाँ पे ये डिसेंट्रलाइज आपको इसे करना होगा। गवर्नमेंट ने ये सारे के सारे रिकमेंडेशन मानी और गवर्नमेंट ने यहाँ पे I R D A, वैसे तो I R D A है, लेकिन इसके बाद I R D A I establish किया था कब, 1999 में। और आपको पता है ना इसमें I R D A I एक दो साल बाद जोड़ दिया गया था। पहले जो इसका हेडक्वार्टर था कहाँ पे था, ठीक है, ये हेडक्वार्टर आप मुझे कमेंट में बताना अभी वर्तमान में इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, ठीक है, न्यू दिल्ली था पहले तो, अभी वर्तमान में करंट में इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है। I R D A के चेयरमैन, ये वैसे I R D A I है, इसके चेयरमैन कौन है, ओके, ये भी आप मुझे कमेंट में बताना। दोनों ही बहुत सिंपल है। तो ये था कुछ रिकमेंडेशन मल्होत्रा कमेटी के बारे में। कैसा लगा वीडियो जरूर बताना मुझे कमेंट में, और कौन-कौन से टॉपिक में आपके लिए लेके आऊं ये भी आप लोग मुझे बताइए। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।